Hello friends, welcome back to my gardening channel. Friends, सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है और अब हम जो है कुछ सब्ज़ियाँ और कुछ सीड्स जो हैं वो लगाने की तैयारी कर रहे हैं। सीड्स तो मैंने कुछ लगाए हुए हैं और कुछ पनीरी मेरी रेडी है। फूलों के जो सीड्स हैं वो भी कुछ अब हम डालेंगे इस मौसम में, लेकिन इस दफ़ा मैंने कुछ थोड़े से चेंजेस किए हैं। मैंने फ़र्स्ट टाइम जो है बल्ब्स ट्राई किए हैं और मैं भी आप लोगों के साथ अपनी शॉपिंग भी शेयर करूँगी। ये आप देख सकते हैं, ये मैंने grill hanging baskets लिए हैं इस दफ़ा। बहुत ही खूबसूरत ये बास्केट्स हैं और ये मैं नीचे अपनी ग्रिल पर लगाऊंगी और इसमें मैं कुछ इस तरह के प्लांट्स लगाऊंगी जो स्पिलर्स हों। वैसे पेटूनियाज बहुत ज़बरदस्त लगते हैं, लेकिन अभी चूँकि पेटूनिया का सीज़न नहीं है तो मैं सोच रही हूँ कि जेड प्लांट लगाऊंगी मैं इसमें, या फिर मैं इसमें जो है वो वॉन्डरिंग जू लगाने का सोच रही हूँ। तो आप भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसमें कौन से ऐसे प्लांट्स हैं जो मैं लगा सकती हूँ जो कि इस मौसम के हिसाब से भी हों और अच्छे भी लगें। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि मैंने कौन सी चीज़ें कहाँ से ख़रीदी हैं, इनकी प्राइस शेयर करूंगी और इसके अलावा जो है डिटेल में आपको मैं विंटर सीज़न में ग्रो किए जाने वाले जो बल्ब्स हैं वो दिखाऊंगी, हर बल्ब की प्राइस भी बताऊंगी और डिस्क्रिप्शन में भी जो है मैं आपको लिंक दूंगी जहां से मैंने परचेज़ किए हैं। अगर आप चाहें तो आप जा कर के वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर पहली दफ़ा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
अच्छा जी, तो क्विकली मैं आपको बता दूं कि तीन चीज़ें हैं इस वक्त मेरे पास। एक तो ये हैं ये जो हैंगिंग बास्केट्स हैं। अच्छा, इसके बारे में ख़ास मुझे आपको ये बताना था कि ये जो है ये मेटल बॉडी की हैं, प्लास्टिक नहीं है, तो बहुत ही ज़बरदस्त हैं, आपके लंबे टाइम तक चलने वाली हैं। लेकिन इसके बॉटम पे होल नहीं है, जो ड्रेनेज के लिए हम होल यूज़ करते हैं वो नहीं है। तो आप इसमें जो नर्सरी से छोटे ब्लैक पॉट्स मिलते हैं जिसमें अक्सर वो पनीरी वगैरह ग्रो करते हैं, तो आप वो पॉट लेके उसमें अपना प्लांट लगाइए और फिर उसको इसके अंदर रख सकते हैं। हाँ, इसकी प्राइस जो है वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है। और इसके अलावा है ये प्रूनर। ये प्रूनर भी बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का है, मैंने इसको यूज़ किया है। और ख़ास तौर पर अगर आपके पास कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो थिक जिनकी ब्रांचेस हैं तो उसके लिए आपको बहुत ही शार्प टूल चाहिए होता है। शार्प टूल तो आपको एनीवेज हर तरह के प्लांट पे शार्प ही यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ये प्लांट की हेल्थ के लिए ज़रूरी होता है। और हमेशा जब भी आप कोई टूल यूज़ करें उसको स्टेराइल करें और यूज़ करने के बाद भी इसको क्लीन करके रखिए। ख़ास तौर पर इस पर मिट्टी नहीं लगी रहनी चाहिए। और तीसरी चीज़ जो मैंने ली है वो है विंटर फ्लावर्स जो होते हैं उनके मैंने कुछ बल्ब्स ख़रीदे हैं। तो चलिए अब मैं आपको डिटेल से उन बल्ब्स के बारे में बताऊंगी।
और ये मैंने लिए हैं तीन नहीं एक्चुअली चार चीज़ें थी। एक ये मैंने सीडलिंग ट्रे भी ली है और ये आप देख सकते हैं इसके सेल्स मेरी पिछले वाली सीडलिंग ट्रे से काफ़ी बड़े हैं। तो जो अक्सर बेल वाली सब्जियां होती हैं या थोड़े से जिसके मोटे बीज होते हैं वो हम इसमें लगाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसके नीचे ये सुराख भी हैं और
ये साथ बॉटम ट्रे होता है और ये मस्ट होता है, स्टैंडर्ड साइज़ का आता है। आप कोई भी सेल्स वाली ट्रे लेते हैं तो ये उसके नीचे यूज़ हो जाता है। तो तरीका ये होता है कि हम इसमें जो है पानी डाल देते हैं और उसके बाद सीड्स लगाने के बाद हम जो है इस ट्रे को इसके ऊपर इस तरह से रख देते हैं और फिर हमारे जो सीडलिंग्स हैं वो नीचे से अपनी ज़रूरत के हिसाब से पानी लेते रहते हैं। अच्छा, इसकी प्राइस जो है, जो सीडलिंग ट्रे है वो वन फिफ्टी रुपीज़ का है और जो बॉटम ट्रे है ये टू हंड्रेड रुपीज़ का है। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ इस दफ़ा प्राइसेस भी शेयर करूं ताकि ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे। तो ये जो सबसे पहले आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं ये हैं सेफ़रॉन, जिसे हम ज़ाफ़रान भी कहते हैं, और ये बहुत ही एक्सपेंसिव हर्ब होती है और इसके फ्लावर्स जो हैं वो बहुत ही खूबसूरत से पर्पल कलर के होते हैं। और इसके जो जो इसके अंदर स्टिग्मा होता है हम उसे यूज़ करते हैं, वो ज़ाफ़रान के तौर पर हम खानों में यूज़ करते हैं और बड़ा ही खूबसूरत सा ये प्लांट है। और इस प्लांट इसकी जो प्राइस थी वो इसकी प्राइस मुझे एग्जैक्टली तो प्राइसेस नहीं है, शायद मैं कुछ मिक्स ना कर दूं। आप शॉप भी विज़िट कर सकते हैं और ख़ैर इनका इंस्टाग्राम पे भी पेज है, उस पर भी आप इनके प्रोडक्ट्स की डिटेल्स देख सकते हैं, तो वहाँ से भी आप प्राइसेस कंफर्म कर सकते हैं। लेकिन I think कि ये फिफ्टी रुपीज़ के आगे पीछे इसके एक बल्ब की प्राइस होती है। और नेक्स्ट है ये जी gladiolus फ्लावर के ये जो हैं बल्ब्स हैं मेरे पास। ये देखिए, ये कुछ चपटे से जो है अनियंस की तरह दिखते हैं और ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। मुझे वैसे ये नहीं पता कि ये जो मेरे पास आए हैं ये कौन से कलर्स में हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा कलर्स में अवेलेबल होता है। और इसके अलावा अक्सर जो बुकेज़ हम बनवाते हैं तो उसमें भी आपको ये प्लांट फ्लावर जो है बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है। इसके लीफ भी बहुत खूबसूरत होते हैं और एक थिक सी स्टेम निकलती है जिस पे बहुत ही खूबसूरत से जो हैं फ्लावर्स लगते हैं। ये एटी रुपीज़ के आगे पीछे इसके एक बल्ब की प्राइस है। अब ये जो थर्ड नंबर पर है, एक्चुअली मैंने तीन ही लिए हैं। ये नार्सिसस है, यानी कि नरगिस के फूल हैं। और अगर आप लोगों ने मैट्रिक में जो है वो विलियम वर्ड्सवर्थ को पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि डेफोडिल्स की एक बहुत ही फेमस पोइम थी। तो जी ये रहे डेफोडिल्स के बल्ब्स। और बल्ब्स जब भी आप ख़रीदते हैं तो हमेशा याद रखिए कि जो बड़े साइज़ का बल्ब है वो ख़रीदते हैं और जिसका पॉइंटेड एरिया होता है, ये जो पॉइंटी पार्ट है ये ऊपर की तरफ को होता है। और ये देखिए जिस साइड से रूट्स होती हैं इसे हम नीचे ज़मीन के अंदर लगाते हैं। और जो नार्सिसस के बल्ब्स होते हैं वो काफ़ी डीप लगाए जाते हैं। ये देखिए ये एक जो है ये स्प्राउट भी किया है। अच्छा, जो उसमें छोटे बल्ब्स होते हैं हो सकता है एक सीज़न में उस पर फ्लावर्स ना आएँ, या फिर अगर आएँ भी तो एक या दो उसके जो है टहनियाँ सी जो बनती हैं वो बने, लेकिन बड़े जो बल्ब्स होते हैं उस पर अच्छी फ्लावरिंग होती है।
इसकी प्राइस जो है वो भी कुछ फिफ्टी रुपीज़ के आगे पीछे है। और एक एमरेलिस आते हैं बहुत ही अच्छे से बल्ब्स, वो भी हम ग्रो कर सकते हैं, वो मेरे पास इस वक्त नहीं है, लेकिन उसके बल्ब की प्राइस जो है वो हंड्रेड रुपीज़ के आगे पीछे होती है। तो इसकी मेरे पास दो वैरायटीज़ हैं, एक जो वाइट कलर के आते हैं जो कि शायद आइस फोस के नाम से हैं, और दूसरे जो नार्सिसस हैं, ये भी देखिए, ये भी नार्सिसस की ही वैरायटी है। ये नार्सिसस ज़िवा के नाम से है। खैर इसका अपडेट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और I think video काफ़ी लंबी हो रही है, अब तक के लिए इतना ही। इसको लगाने का प्रॉपर तरीका, इसकी केयर के ऊपर मैं डिटेल से वीडियो बनाऊंगी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then happy gardening. और ये लास्ट में मैं अब आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ जहाँ से मैंने जो है ये आ, सारी चीज़ें परचेज़ की हैं। और आप लोग अगर पिंडी और इस्लामाबाद से हैं तो इज़िली आप इनकी शॉप को विज़िट कर सकते हैं। इनका पेज भी है इंस्टाग्राम पे, आप वहाँ पे भी शेयर कर वहाँ पे भी इनको विज़िट कीजिए इनके पेज को। और अगर चाहें तो चीज़ें जो हैं ये ऑनलाइन डिलीवर भी करते हैं।